नमस्कार, मैं Dr Pawan Kumar Sharma आप लोगों के साथ कुछ छोटी-छोटी बातें शेयर करने के लिए यहाँ आया हूँ। आज एक बड़ी भ्रांति फैली हुई है, कोविड, flu, cold और एलर्जी, ये चार चीज़ों के बीच आदमी इतना कंफ्यूज्ड है कि वो सर्दी हुई है या कोरोना हुआ है या वो कोविड हुआ, वो, आ, cold flu हो गया है, ये समझने में एक आम आदमी जनरली असमर्थ रहता है। मात्र इसलिए कुछ चीज़ों पर, कुछ इम्पोर्टेंट फैक्टर्स पर चर्चा करने के लिए मैं आप लोगों के समक्ष यहाँ आया हूँ। यदि हम सिम्टम्स कैसे शुरू होते हैं उसके विषय में जाएं तो सर्दी में, एलर्जी में, ये इसमें सब में धीरे-धीरे शुरू होते हैं। Flu अचानक आ सकता है और ये कोविड में तो अचानक भी आता है और वेरी करता है पर्सन टू पर्सन। और कब तक ये लक्षण रहते हैं? एलर्जी जब तक है, एलर्जी की यदि कारण है, कोई रीजन है, तो एलर्जी जब तक वो उसका कारण दूर नहीं करेंगे तब तक एलर्जी जाने का संभावना कम होती है। लेकिन यदि हम cold की बात करें तो चार से आठ दिन तक cold जनरली सर्दी हम लोगों को रहती है। और यदि हम बात करें flu की तो flu भी पाँच से सात दिन तक हम लोगों के शरीर में अवस्थान रखता है। लेकिन कोविड जो नई एक बीमारी आई है वो उसका अभी टाइम वेरी कर रहा है अकॉर्डिंग टू कोमॉर्बिड लक्षण। जो कोमॉर्बिड सिम्टम है उनके साथ में जिस तरह के सिम्टम्स होंगे उसी के आधार पे ये लक्षण दिखता है। यदि हम शरीर दर्द की बात करें तो एलर्जी में शरीर दर्द होने का सवाल नहीं है, लेकिन यदि हम सर्दी में कहेंगे तो ज़रूर शरीर दर्द होता है। यदि हम flu में कहेंगे तो बहुत तेज़ शरीर दर्द होता है। और यदि हम कोरोना की बात करें तो कभी-कभी शरीर दर्द होता है, ये हमेशा उसका आइडेंटिफाइंग हॉलमार्क नहीं है। तो सबसे ज़्यादा शरीर दर्द यदि होता है तो flu में होता है। यदि चिल्स ठंड लगती है किसी को, सर्दी देके यदि बुखार आता है तो वो एलर्जी में भी आ सकता है, वो cold में भी आ सकता है। चिल ठंड लगती है तो वो cold में थोड़ा कम हो सकता है, लेस कॉमन है, लेकिन flu में ठंड बहुत लगती है तो चिल वहाँ ज़्यादा, शीत कपकपी वहाँ ज़्यादा होती है। कोरोना में वो कभी-कभी होती है, वो ज़्यादा नहीं होती, कभी-कभी होती है। यदि मैं सूखी खांसी की बात करूं, एलर्जी में भी यह देखी जाती है, सर्दी में भी देखी जाती है, फ्लू में तो बहुत तेज़ भी हो सकती है और कोरोना में भी देखी जाती है, क्योंकि रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स ज़्यादा कोरोना में एग्रीवेट होती हैं। यदि मैं जम्स का एक्सपोजर मानूं तो कोरोना तो खुद ही वायरस है, सबसे ज़्यादा उसी में दिखता है। फ्लू में भी जम्स का एक्सपोजर बहुत ज़्यादा होता है। यदि शरीर की थकान की बात करूं तो शरीर की थकान फैटिक जो है वो सर्दी, यदि अकेला एलर्जी होगी तो वो कभी-कभी है, वो रिलेटेड नहीं है एलर्जी में, लेकिन सर्दी में भी थोड़ी बहुत होती है, फ्लू में बहुत ज़्यादा थकान होती है और ऐसे ही कोरोना में भी थकान का अनुभव आदमी करता है। यदि मैं फीवर की बात करूं, बुखार आता है कि नहीं, तो बुखार आपको एलर्जी में आने का सवाल ज़्यादा नहीं है जब तक एलर्जी कोई फीवर से रिलेटेड या शरीर से मेटाबॉलिज्म से रिलेटेड नहीं है। लेकिन सर्दियों में भी कम है, फ्लू में बुखार ज़रूर आता है, बहुत तेज़ भी आ सकता है। और ऐसे ही हम देख रहे हैं कि ये जो कोरोना नाम की महामारी आई है उसमें भी बुखार का आना एक इम्पॉर्टेंट लक्षण है। यदि बात करें सिर दर्द की, तो सिर दर्द जो है वो निश्चित ही एलर्जी में भी हो सकता है, एलर्जिक हेडेक भी हो सकता है। सर्दियों में थोड़ा कम मिलेगा, लेकिन फ्लू में भी सिर दर्द हो सकता है बहुत ज़्यादा, और उसके साथ में कोरोना में भी कभी-कभी ये सिर दर्द के लक्षण पाए जाते हैं। यदि मैं बात करूं आँखों में खुजली की, इची आइज की, तो ये जनरली एलर्जी में मिलती हैं इची आइज, और बाकी कोई तीसरी चीज़ों में फ्लू वगैरह में इची आइज का हॉलमार्क नहीं है। अब उसके बाद यदि मैं बात करता हूँ नेसल कंजेशन की, तो सर्दियों में तो निश्चित कभी-कभी होता ही है, एलर्जी में होना संभव नहीं। और ये नेजल कंजेशन तीनों ही रोगों में, सर्दी हो या फ्लू हो या कोरोना हो, उसमें निश्चित ही आप लोगों को देखने को मिल सकता है। न्यू लॉस ऑफ स्मेल और टेस्ट, ये एक ऐसा लक्षण है जो बाकियों में कभी-कभी मिलता है, लेकिन आज कोरोना के रोगियों में देखा गया है कि sense of smell and sense of taste, ये दोनों चीज़ों में असर कर रहा है ये कोरोना COVID-19 वायरस। तो इससे सावधान रहने की ज़रूरत है। जब भी ऐसा कोई लक्षण हम लोगों को मिले तो डेफिनेटली हम लोगों को सोचना चाहिए कोरोना टेस्ट कराने की। नाक बहना, नाक बहना एलर्जी में सबसे ज़्यादा होता है और को-, कोरोना में सबसे कम होता है, जनरली लेस कॉमन पाया गया है। फीवर होगा, हेडेक होगा, बॉडी एक होगा, श्वास कष्ट होगा, लेकिन जनरली रनी नोज इसमें कौन कम कॉमन पाई गई है। स्नीजिंग, स्नीजिंग भी यदि हम देखें तो बाकी सब में हो सकती है, Flu में ज़्यादा ही हो सकती है, एलर्जी में बहुत ज़्यादा हो सकती है एलर्जिक स्नीजिंग, लेकिन कोरोना में कम कॉमन है, कभी-कभी होती है। ये भी एक इसकी अलग ही बात है। सोर थ्रोट की यदि मैं बात करूँ, गले में खराश की, तो एलर्जी में भी बहुत ज़्यादा, एलर्जिक ब्रोंकाइटिस भी बहुत ज़्यादा होता है और फ्लू में भी बहुत ज़्यादा सोर थ्रोट होता है। सर्दियों में तो होता ही है, ये हम सब लोग जानते हैं, लेकिन कोरोना में सोर थ्रोट कभी-कभी ही होता है, ज़्यादातर नहीं होता। श्वास कष्ट या छोटा होना, श्वास का छोटा होना, ये एलर्जी में बहुत कम होता है, कभी-कभी देखा जाता है। सर्दी में तो बहुत कम होता है, ये देखा ही नहीं जाता है। फ्लू में बहुत ज़्यादा होता है, डिफ़िकल्टी इन ब्रीदिंग या श्वास कष्ट फ्लू में बहुत ज़्यादा होता है और कोरोना में होता है। निश्चित श्वास कष्ट के कारण ही इस समय ऑक्सीजन सिलेंडर्स की सबसे ज़्यादा डिमांड आज हम देख रहे हैं। और लक्षण सबसे ज़्यादा कहाँ वर्स हो सकते हैं? फ्लू में हो सकते हैं और कोरोना में हो सकते हैं। दोनों अलग-अलग युग में पैदा हुए अलग-अलग भाई हैं तो दोनों में हो सकते हैं। और यदि मैं बात करूं इन सब लक्षणों के आधार पे यदि कॉमन आयुर्वेदिक चिकित्सा की, तो मुझे कहते हुए संतोष है कि एक आयुर्वेद मंत्रालय ने इस पर एक एडवाइजरी जारी की है, जिसमें एक आयुष काढ़ा पीना चाहिए, जिसमें दालचीनी, तुलसी, अदरक और काली मिर्च, ये चार चीज़ें रहें, उबाल के वो पिया जाए, हल्दी में दूध डाल के पिया जाए। आयुर्वेद में इन सभी चीज़ों का वात और कफ विकारों के रूप में उल्लेख है। लक्ष्मी विलास रस हो, त्रिभुवन कीर्ति हो, या सिंपल एक तुलसी के ड्रॉप्स क्यों ना हो, ये सभी चीज़ें हम लोगों को बीमारियों से बचाने में मदद करती हैं। हल्दी हो, जो हम बचपन से देखते चले आ रहे हैं, या थोड़े बहुत सर्दी बुखार के यदि लक्षण हों तो निश्चित लक्ष्मी विलास और त्रिभुवन कीर्ति या जैसे त्रिशूल एक गोली आती है, त्रिशूल से भी ये लक्षण शमन किया जा सकता है। च्यवनप्राश अवलेह, अगस्त हरित की अवलेह, संशमनी वटी, गिलोय घनवटी, मैं कितने आयुर्वेद के योगों के उदाहरण लूं जो हर आदमी को, अपने समाज को श्रद्धा से लेना चाहिए। और मुझे पहली बार गर्व है मेरे आयुष मंत्रालय पे, मेरे एक समाज पे कि जिसने आयुर्वेद को अंगीकार दोबारा किया, और शायद ये कोरोना के अभिशाप में आयुर्वेद के लिए वरदान होगा कि डेफिनेटली आयुर्वेद की महत्ता को स्वीकार किया जाएगा। घबराने की ज़रूरत नहीं है, निराश होने की ज़रूरत नहीं है। आज हम लोगों के देश में रिकवरी रेट सबसे ज़्यादा है।
तो जब रिकवरी रेट सबसे ज़्यादा है, मॉर्टल रेट सबसे कम है, तो इसका मतलब आधी जंग हम लोगों ने जीत ली है और आधी जंग बाकी मुझे पूरा विश्वास है आप लोग तब जीतेंगे जब आप आयुर्वेद को स्वीकार करेंगे, आयुर्वेद को अंगीकार करेंगे और आयुर्वेद की कोई ना कोई इम्यूनिटी वर्धक औषधि आप अपने जीवन में डेली रूटीन में लेकर आएंगे। धन्यवाद, नमस्कार।